आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप भी चाहते हो Google Pay application में आप अपना profile photo remove करना या आप चेंज करना तो आप आसानी से और easy में remove कर सकते हो या change कर सकते हो तो चलिए दोस्तों वीडियो को start करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे और किस परकार से Google Pay application में से remove करना चाहते हो या हटाना चाहते हो फोटो को तो कैसे हटा सकते हो तो इस वीडियो को अगर आप complete वाच करते हो तो ही आपको समझ में आएगा तो गाई सबसे पहले आपको Google Pay application को open करना है और गाई जैसे ही आप Google Pay application को open करते हो तो गाई यहाँ पे आप देख सकते हो यहा है कि बहुत सारे बोलते हैं login करो, Gmail करो, Google पे आप search करो यानि कि 8-9 मिनट का वीडियो खीच देते हैं और यहाँ पे last time यही process बताएंगे लेकिन मैं short way में यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ कैसे आप असानी से और EGMA कर सकते हो तो सबसे पहले आपको profile वाले option पर आपको click करना है और गया है जैसे ही आप profile वाले option पर आप click करते हो तो बहुत सारे option आते हैं तो guys यहाँ पर settings का option नीचे में आप देख सकते हो आ रहा है तो guys settings वाले option पर आपको click करना है और guys जैसे ही settings वाले option पर आप click करते हो तो guys यहाँ पर आपको personal information notification and email privacy and security का option मिलता है बट हम लोगों को इन सब सारे option से मतलब नहीं है personal information वाले option पर आपको click करना है और guys जैसे ही आप personal information वाले option पर आप click करते हो तो guys यहाँ पर mobile number को भी आप चाहो तो edit करके change कर सकते हो email ID को भी चाहो तो change कर सकते हो language को भी चाहो तो change पर आप click करके जो भी language आप चाहते हो उस language में आप क्या कर सकते हो change कर सकते हो जी हाँ दोस्तो बट हम लोग को यहाँ पे करना क्या है profile photo को remove करना है या change करना है तो guys हम लोग के पास तो यहाँ पे कोई option ही नहीं दे रहा है तो guys अब मैं आपको trick बता रहा हूँ यहाँ से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि Google पे जाओ और Google पे जाने के बाद Gmail search करो और Gmail search करोगे उसके बाद Gmail में login करो यह करो फलान धिमकान यह करने के लिए बोलते हैं बट हम लोग को इन सब सारे की ज़रूरत नहीं है बस आपको short way में अब मैं बता रहा हूँ guys अब आपको यहाँ पे देख सकते हो pencil का option आपको आ रहा होगा जी हाँ दोस्तों आपने सई सुना है अगर यहाँ पे Google पे application को आप यहाँ से install कर लिए हो तो update कर देते हो तो guys यहाँ पे मेरा already updated है तो open पर direct मैं click करूँगा तो यहाँ पे open हो जाएगा तो guys आपको update करोगे तो यह pencil का option आजएगा तो guys आपको pencil वाले option पर click करना है और guys अगर आप चाहते हो take photo कोई photo ले करके change करना है या आप हटाना तो guys take photo पर click करोगे या कोई आप gallery में photo normal photo रखे हो लाइक अगर कोई color का या like यहाँ पे black ही रखना चाहते हो तो black photo कहीं से click कर लिए होगी या install कर लिए होगी या download कर लिए होगी कोई भी google से कहीं से भी उसके बाद आपको choose यहाँ पे from gallery पर आपको click करना है file पर आप click करना है और guys यहाँ पे आपको बहुत सारे photo आपको देखने के लिए मिल जाते हैं अभी remove नहीं करना चाहते हो जिसके बज़र से मैं change नहीं करना हूँ अगर आप remove करना चाहते हो तो आप इसी तरीके से आसानी से और easy में remove कर सकते हो इसके बाद अगर आपको कोई भी doubt होगा कोई भी problem होगा तो नीचे comment section में comment करके बता सकते हो आई hope कि आप इस वीडियो को complete watch किये होगे और step by step देखे होगे तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को like किजिए चैनल पर first time visit के तो चैनल को subscribe किजिए तो guys मिलते हैं ऐसे ही नए और मज़िदार वीडियो को साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर